Congress के नेता Rahul Gandhi को प्रधानमंत्री बनाने का सपना देख रहे हैं, लेकिन इस बार के लोकसभा चुनाव में भी Rahul Gandhi असफल रहे। Rahul Gandhi को लॉन्च करने की कोशिश Congress लगातार कर रही है, लेकिन Rahul की सियासी लॉन्चिंग नहीं हो पा रही है। Rahul Gandhi और Congress के नेता BJP में टूट के दावे कर रहे हैं। विपक्ष के नेता ये कह रहे हैं कि Modi Sarkar गिर जाएगी, लेकिन टूट BJP में नहीं Congress में हो रही है और Congress के नेता अपनी ही पार्टी को झटका देकर BJP का साथ दे रहे हैं। Rahul Gandhi अपनी पार्टी को जोड़कर नहीं रख पा रहे हैं तो वो देश को कैसे चला पाएंगे। Congress के नेता Rahul Gandhi को जननायक कहते हैं, लेकिन Rahul की बात Congress के नेता ही सुनते नहीं हैं तो जनता उनकी बात कैसे सुनेगी। लेकिन फिर Congress के नेता Rahul Gandhi की बदौलत ही सत्ता में आने के सपने देख रहे हैं, लेकिन इस बार जो हुआ है उससे Congress के नेता तिलमिला गए हैं। दोस्तों, Congress सिर्फ कुर्सी की हनक में अपने नेताओं को हमेशा से ही प्रताड़ित करती आई है। दर्शकों, Congress को सिर्फ अपनी सत्ता के लिए लालच है और उसके लिए वो किसी की भी सियासी हत्या से गुरेज भी नहीं कर पाते हैं। ऐसा ही फिर से कुछ महाराष्ट्र में भी होने वाला है, वहीं हरियाणा में भी मामला फंस गया है। कैसे, बताते हैं आपको विस्तार से। दरअसल महाराष्ट्र में हाल ही में हुए विधान परिषद की ग्यारह सीटों पर वोटिंग हुई। इसमें क्रॉस वोटिंग की भी बात सामने आई थी। अब Congress की महाराष्ट्र इकाई के अध्यक्ष Nana Patole ने इसको लेकर बयान दिया है। उन्होंने कहा कि ग्यारह सीटों पर हुए चुनाव में क्रॉस वोटिंग करने वाले पार्टी के गद्दारों की पहचान कर ली गई है और उन्हें इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। पटोले ने दावा किया है कि इन्हीं गद्दारों ने दो साल पहले विधान परिषद चुनावों में Congress नेता चंद्रकांत हंडोरे की हार सुनिश्चित की थी। पटोले ने किसी का नाम लिए बिना यहां पत्रकारों से कहा कि इस बार एक जाल बिछाया गया और उनकी पहचान कर ली गई है, उन्हें सजा दी जाएगी ताकि कोई भी फिर से पार्टी के साथ विश्वासघात करने की हिमाकत न करे। वहीं शिवसेना उद्धव बाला साहेब ठाकरे के सांसद संजय राउत ने पत्रकारों से बातचीत में कहा कि Congress ने स्वीकार कर लिया है कि क्रॉस वोटिंग हुई है और वे अब कार्रवाई करेंगे। महाराष्ट्र ही नहीं, हरियाणा में भी Congress की कलह बाहर आ गई है। हरियाणा Congress में सीएम पद को लेकर रस्साकशी चल रही है। सिरसा की सांसद Kumari Shailja ने एक सप्ताह पहले घोषणा की थी कि वह हरियाणा में विधानसभा चुनाव से पहले शहरी क्षेत्र में पदयात्रा निकालेंगे। ये पदयात्रा शहरी क्षेत्रों में निकलेगी। इस यात्रा का रूट प्लान को अंतिम रूप दिया जा रहा है। शैलजा फिलहाल निजी काम से विदेश में हैं। उनके लौटते ही पदयात्रा का कार्यक्रम तय किया जाएगा। शैलजा की इस पदयात्रा के बारे में घोषणा करते ही पूर्व सीएम Bhuprendra Hooda ने अपने सांसद बेटे दीपेंद्र हुड्डा को आगे रखकर रथ यात्रा का कार्यक्रम फाइनल कर दिया। पूर्व सीएम हुड्डा के एक महीने के कार्यक्रम का शेड्यूल पहले से ही तय था। ऐसे में दीपेंद्र हुड्डा को शैलजा से आगे रखा गया है। शैलजा से पहले रथ यात्रा निकालकर हुड्डा हाईकमान को ये संदेश देना चाहते हैं कि हरियाणा में प्रचार की जिम्मेदारी पूरी तरह से उन्होंने संभाल ली है। इसी बीच शैलजा समर्थकों ने Kumari Shailja को जूनियर हुड्डा की रथ यात्रा के बारे में जानकारी दे दी है। शैलजा जल्द ही विदेश से हरियाणा लौट सकती हैं। Kumari Shailja जुलाई के अंतिम सप्ताह में ये यात्रा शुरू करेंगे। लोकसभा चुनाव में BJP ने प्रदेश के जिन चवालीस विधानसभा क्षेत्रों में बढ़त बनाई, उनमें से अधिकतर शहरी क्षेत्र हैं। विधानसभा चुनाव बिल्कुल सिर पर है। ऐसे में Congress को शहरी क्षेत्रों पर फोकस करने की ज़रूरत है। Kumari Shailja से पहले दीपेंद्र हुड्डा पदयात्रा निकाल रहे हैं। कुल मिलाकर देखें तो हरियाणा और महाराष्ट्र दोनों ही राज्यों में Congress की स्थिति डामाडोल है। दोनों ही राज्यों में पार्टी आपसी गुटबाजी से जूझ रही है। इन दोनों ही राज्यों में इसी साल चुनाव होने हैं। विधानसभा चुनाव सर पर हैं, लेकिन Congress के नेता एक दूसरे को निपटाने में लगे हुए हैं। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ।